फ्रेंड्स, एक और VACANCY स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत यहाँ पे आ चुकी है। नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज़ कर दिया गया। वेरियस इसमें अलग-अलग पोस्ट हैं। इसमें नर्सिंग की VACANCY रहेंगी। तो दोस्तों इसमें STAFF NURSE का पद है। इसके साथ साथ TECHNICAL OFFICER ये पोस्ट भी है और स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत TECHNICIAN की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। ऑल इंडिया बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट रहेगा। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई करें और इसमें जो आपका सिलेक्शन है इंटरव्यू के आधार पे रहेगा। तो इंटरव्यू से जुड़ी सारी डिटेल्स आज के इस अपडेट में हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। सबसे पहले आप सभी लोग ये जानें, ये ऑल इंडिया बेसिस पे जो स्वास्थ्य विभाग की VACANCY आई है, देखिए हेडिंग आप सभी लोग पढ़ें। देखिए लिखा है All India Institute of Medical Sciences Jodhpur. तो दोस्तों AIIMS जोधपुर में ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है और इसकी जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको प्रोवाइड करा दी गई और बहुत ही Latest इन्फॉर्मेशन है। देखिए 10 अप्रैल 2024 को ये जानकारी आपको इसमें यहाँ पे दे दी गई है। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले आपको इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है और नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ से जुड़ी हर VACANCY की जानकारी आगे भी पाते जाएँ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपडेट को और बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो देखिए यहाँ पे नीचे आपको VACANCY टेबल आपको प्रोवाइड करा दी गई। देख लेते हैं इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है। तो सबसे पहली जो पोस्ट है ये TECHNICAL OFFICER की है, एक पद इसमें रहेगा। एमएससी जो कैंडिडेट्स हैं लाइफ साइंस में या फिर मास्टर कोर्स है एमएलटी में, आप लोग इसमें अप्लाई कर दें। और यदि आपके पास अनुभव है या फिर नहीं भी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अनुभव कंपलसरी नहीं बोला गया है। अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेगी और 18% एच आर ए भी अलग से इसमें आपको मिलेगा। 30 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद STAFF NURSE, तो दोस्तों STAFF NURSE की इसमें आप एक पोस्ट है। ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका ज़रूरी है और जीएनएम का Diploma इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। यदि आपके पास अदर रेलेवेंट कोर्स है एक साल के एक्सपीरियंस के साथ ऑन्कोलॉजी में तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें 30 साल उम्र रखी गई है, बीस हज़ार रुपये और अठारह परसेंट एच आर ए आपको यहाँ पे अलग से मिलेगा। इसके बाद प्रोजेक्ट TECHNICIAN ये पोस्ट भी है, इसमें एक पद है, ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है और कंप्यूटर के क्षेत्र में आपको सर्टिफिकेट भी चाहिए। अठारह हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी eighteen percent H R A के साथ और 30 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। जो आपकी ज्वाइनिंग है, ये जितनी भी पोस्ट यहाँ पर जो निकाली गई, आपकी ज्वाइनिंग 31 जनवरी 2025 इस डेट तक के लिए यहाँ पे रहने वाली है। तो इसके लिए दोस्तों इंटरव्यू आपका यहाँ पे कंडक्ट यहाँ पे कराया जाने वाला है।
नीचे आपको एप्लीकेशन फॉर्म का पूरा आपको फॉर्मेट आपको दे दिया गया। इस एप्लीकेशन फॉर्म को पूरा आप लोग यहाँ पे फिल कर लें। सारी डिटेल्स इसमें आप लोग अपने यहाँ पे प्रोवाइड कराएं और इंटरव्यू में डायरेक्टली आप लोग शामिल हो जाएं। लिखा भी हुआ है कि जो भी कैंडिडेट्स हैं प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट, तो फॉर्मेट सबसे नीचे दिया है, आप लोग उसको फिल कर लें और बायोडेटा भी आप लोग अपने आप पे तैयार रखें। और इंटरव्यू की जो डे है, इंटरव्यू का जो दिन है, उसमें आप लोग डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल हो जाएं। सारे रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल फॉर्म में ले जाएं और फोटोकॉपी का सेट सेल्फ अटेस्ट करके भी आप लोग ले जाएं, जो कि आपका एज प्रूफ, क्वालिफिकेशन का प्रूफ और एक्सपीरियंस का प्रूफ यदि है तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको कैरी करके ले जाना होगा। और इंटरव्यू की डेट देख लीजिए, 19 अप्रैल 2024 सुबह 9 बजे। तो 19 अप्रैल ये, ये जो है आप लोगों की इंटरव्यू की डिटेल डेट आपके यहाँ पर आएगी। सुबह नाइन ए एम, सुबह 9 बजे जो है आपको उपस्थित यहाँ पे होना होगा। तो VACANCY की जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने कवर की। और देखिए ये प्रोजेक्ट के आधार पे VACANCY निकाली गई, सभी पोस्ट के आगे प्रोजेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये प्रोजेक्ट है। और आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है department of paediatrics AIIMS Jodhpur में, यहाँ पे दोस्तों जो है इस विभाग के अंतर्गत यहाँ पे रहेगी। तो इस VACANCY को आप चाहें तो जो है इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। इन्फॉर्मेशन मिली तो वीडियो को लाइक करना, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को आपको इस वीडियो को शेयर कर देना है। सभी को बता दें ये VACANCY इस तरीके से यहाँ पे रहने वाली है। और अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में और आपके व्हाट्सएप में जितने भी फ्रेंड्स हैं, टेलीग्राम जितने भी ग्रुप्स हैं आपके सभी में इस वीडियो को आपको शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, आगे एक और VACANCY की डिटेल आपको मिलने वाली है, वो जानकारी भी मिल जाएगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.